फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि थार के हमें क्लियर लुक्स देखने के लिए मिल रहे हैं। मैंने पिछले वीडियो में भी बात करी थी, लेकिन उसमें फुल इमेजेस नहीं थी हमारे पास, फ्रंट का जो फुल डिज़ाइन नहीं था, साइड प्रोफाइल का फुल डिज़ाइन नहीं था। लुक्स अब पूरी प्रॉपर आ चुकी हैं फ्रंट से किस तरह की जो हमारी थार है वो होने वाली है। साथ ही साथ इस गाड़ी की जो साइड प्रोफाइल है वो किस तरह की होने वाली है, सभी के बारे में डिटेल्स के अंदर एक बार और बात करेंगे। तो चलिए आइए वीडियो को करते हैं शुरुआत। सबसे पहले गाड़ी के अगर फ्रंट लुक देखें तो फ्रंट लुक से आपको टोटली पता चल रहा होगा कि गाड़ी के अंदर क्या कुछ लुक्स हैं हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। तो अगर फ्रंट से देखें तो गाड़ी का समझ में आ रहा होगा कि जो विंडशील्ड पे हमें जो सेंसर है एडास का, एडास लेवल टू इसके अंदर मिलने वाला है, वो हमें देखने के लिए मिल रहा है। साथ में विंडशील्ड पे आपको वाइपर की प्लेसिंग है और साथ ही साथ विंडशील्ड से अंदर की तरफ देखें तो आपको कैबिन है वो दिख रहा होगा गाड़ी का कि किस तरह का होने वाला है। अभी आपने जो थ्री एक्सो लॉन्च हुई थी उसका जो वाइट बोल सकते हो आप या लाइट क्रीम कलर के अंदर जो इसका Interior जो थीम है वो हमें देखने के लिए मिल रही है। साथ में जो इसका जो कलर है वो टोटली डिफरेंट अब कर दिए गए हैं, यानी चेंज कर दिए गए हैं। इनके जो शेड्स हैं वो थोड़े डार्क साइड में हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। थ्री एक्सो के अंदर आपने देखा होगा जो रेड कलर है वो रेड ना होके थोड़ा डार्क साइड के अंदर वो जाता, डार्क साइड के अंदर थोड़ा जाता वो देखने के लिए मिल रहा है। तो वही डार्क शेड इस थार के अंदर भी हमें देखने के लिए मिलेंगे, चाहे वो इसका वाइट कलर हो, चाहे वो इसका ब्लैक कलर हो, चाहे वो इसका रेड कलर हो, चाहे इसका वाइट कलर हो, मतलब टोन है वो चेंज यहाँ पे कर दिए जाएंगे। और इसके जो बॉनेट आप देख सकते हो, हुड थोड़ा उठा उठा हुआ है साइड से आपको थोड़ा नीचे और वो बीच में से उठा उठा जो हुड है इसका हमें देखने के लिए मिल रहा है। अब यहाँ से लोग बहुत सारी मॉडिफिकेशन इसके अंदर करा सकते हैं, जैसे एयर इनटेक की जगह वो बना सकते हैं। तो आपको देखने में समझ में आ रहा होगा कि इसके जो लुक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और इन्हेंस है वो कर दिए गए हैं। अगर इसके हम जो ग्रिल वाले प्रोफाइल को देखें तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा, पहले ब्लैक कलर के अंदर आती थी, ब्लैक और सिल्वर की फिनिश के साथ में आ रही थी, लेकिन अब ये बॉडी कलर के अंदर हमें देखने के लिए मिल रही है। तो बॉडी के साथ मैच वो कर दिया गया है। आपको जो ये चीज़ें आफ्टर मार्केट करवाते थे वो आप नहीं करवाओगे, क्योंकि पहले ही आपको सारी चीज़ें वो देखने के लिए मिल रही है। ग्रिल का डिज़ाइन भी यहाँ पे डिफरेंटली चेंज कर दिया गया है, लाइक दो दो जो बॉक्स के शेप हैं वो हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। आपको हेड, नज़र हेडलाइट्स पे ज़रूर जा रही होगी। ये एलईडी के अंदर फुल्ली हेडलाइट का जो सिस्टम है वो हमें देखने के लिए मिल गया है। इसके अंदर शी शेप के अंदर बोल सकते हो डीआरएल का पैटर्न है और अंदर की तरफ भी ये जो डीआरएल की लाइंस आप देख सकते हो वो हमें देखने के लिए मिल रही है। तो अंदर और बाहर से मतलब टोटली चेंज है, पैटर्न है उसके अंदर भी आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है वो लग रहा है, मतलब एलईडी के अंदर आपको देखने के लिए मिल रहा है, चाहे इसका इंडिकेटर हो, सारी जो एलईडी के अंदर फीचर्स हैं वो कर दिए गए हैं। अब आप जो ग्रिल के अंदर जो लाइंस देख रहे हो ना, ये पियानो फिनिश के अंदर जो लाइंस हैं वो डार्क के अंदर देखने के लिए मिल रहे हैं। फ्रंट से ले लो या इस गाड़ी का रियर से ले लो, बम्पर दोनों ही यहाँ पे चेंज मतलब बोल सकते हो डुअल टोन के अंदर कर दिए गए हैं। ब्लैक और ग्रे की जो हल्की सी फिनिशिंग है वो हमें टेक्सचर दिख रहा है, लाइक बोल सकते हो यार सिल्वर या ब्लैक थोड़ा सा कॉम्बिनेशन यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। नीचे फॉग लैम्प की प्लेसिंग आपको मिल जाएगी।
तो ग्रिल और जो पूरा फ्रंट से जो डिज़ाइन है वो गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, वो लग रहा है और इसकी रोड प्रेजेंस भी काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है, वो होने वाली है। तो किस तरह की लग रही है गाड़ी आपको comment करके ज़रूर बताओ। साइड प्रोफाइल से देखें तो साइड प्रोफाइल से आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि इसके ORVM के ऊपर आपको कैमरे की प्लेसिंग देखने के लिए मिल रही है, थार की बैजिंग उसके ऊपर मिल रही है। अब यहाँ पे ऊपर की अगर आप रूफ देखो तो वो ब्लैक के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। हो सकता है वो प्लास्टिक पार्ट हो ब्लैक, या ये बॉडी कलर इसलिए नहीं कराया क्योंकि वो प्लास्टिक पार्ट ऐड इसके अंदर करा गया है। तो अगर प्लास्टिक पार्ट इसके अंदर ऐड करा गया है तो यहाँ पे इन फ्यूचर उसको आप हटा भी सकते हो। ये कुछ ऐसा फीचर्स हो सकता है इसके अंदर, नो डाउट। कुछ ना कुछ तो थार ने प्लान करा ही होगा इसके लिए, तो वो चीज़ आपको देखने के लिए मिल रही है। डुअल सनरूफ मिलेंगे बड़े या टॉप मॉडल के अंदर। साथ में इसके जो आप पीछे वाला डोर देख रहे हो, डोर से ही आपको पीछे का और व्यू देख सकते हो। तो उसके अंदर जो एक पीछे वाली साइड से अंदर एक जो ग्लास है वो कटआउट यूज़ करा गया है थोड़ी डिफरेंट वो गाड़ी को बनाने के लिए। साथ में इसका Interior साइड से आप देख सकते हो, तो साइड से भी Interior आपको समझ में आ रहा होगा, वैसा ही जो इसका Interior हमें देखने के लिए मिल रहा है जो गाड़ी के अंदर पहले यहाँ पे चेंज दिखने का था। अब नीचे जो फुट स्टेप की बात करें, फुट स्टेप भी आपको यहाँ पे डुअल टोन बोल सकते हो, ब्लैक और ये सिल्वर जैसे कुछ फिनिश के साथ में देखने के लिए मिल रही है। तो काफ़ी जो टेक्सचर है वो इसके अंदर चेंज करे गए हैं और देखने में भाई लुक एंड फील है वो टोटली बोल सकते हो आप चेंज की तरफ यहाँ पे देखने के लिए महिंद्रा ने यहाँ पे डिफरेंटली चेंज करने की पूरी पूरी कोशिश है वो करी गई है। तो अगर इसके Interior की बात करें तो Interior का आपको समझ में आ रहा होगा, Interior भाई इस गाड़ी का टोटली चेंज है क्योंकि डुअल टोन के अंदर Interior मिलेगा, ब्राउन और जो इसके ब्लैक के थीम के साथ में, या जो इस गाड़ी के जैसे अब ये हमें देखने के लिए मिल रहा है इसका जो Interior है क्रीम कलर का, तो हो सकता है इसी कलर का डैशबोर्ड लेआउट भी इसके अंदर देखने के लिए मिले और ब्राउन के जो फिनिशिंग के साथ देखने के लिए मिले। तो वो तो भाई थार में तभी पता चलेगा आपको टोटली क्या कुछ चेंज है वो देखने के लिए मिल रहा है। तीसरी चीज़, अब यहाँ पे जो इसमें आप अलॉय व्हील देख रहे हो तो अलॉय व्हील का सेम पैटर्न हमें देखने के लिए मिल रहा है। जो ये गाड़ी कह सकते हो कि ये गाड़ी का टॉप मॉडल हमें यहाँ पे जो दिखाया गया है, क्योंकि पीछे वाले टायर को देखो तो जूम करके तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये गाड़ी का जो टॉप मॉडल हमें देखने के लिए मिल रहा है और यही इसके अंदर अलॉय व्हील्स भी यहाँ पे डाले गए हैं। तो गाड़ी सच्ची में काफ़ी ज़्यादा अल्टीमेट होने वाली है, काफ़ी ख़तरनाक चीज़ें हैं जो गाड़ी के अंदर आने वाली है। और इंजन ऑप्शन भी गाड़ी के तीन इंजन ऑप्शन के साथ में देखने के लिए मिलेगी। डीजल इंजन जो 1.5 लीटर का होगा और दूसरा यहाँ पे 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन होगा, 2.2 लीटर का यहाँ पे टर्बो डीजल इंजन होगा। तो ये इंजन ऑप्शन भी अलग अलग मिलेंगे और साथ में गाड़ी four by four, four by two में भी देखने के लिए मिलेगी। 15 अगस्त को गाड़ी लॉन्च हो जाएगी और गाड़ी का प्राइसिंग की बात करें तो 15 लाख से जो इसका लगभग एक्स शोरूम प्राइस है वो शुरू हो जाएगा। तो गाड़ी में बहुत सारे वेरिएंट्स हैं वो मिलने वाले हैं। तो अभी के लिए गाइज़ इतना ही, इतनी ही डिटेल्स के अंदर जैसी और वीडियोस या और इमेजेस हमारे पास में आती है उनको आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। बाकी मिलते हैं गाइज़ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके टाटा बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।